नमस्कार सर, आज मैं फिर से आ गया हूं आप सबके सामने एक छोटा सा वीडियो लेकर के। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आज इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूं कि देख लीजिए बड़ी सिलाई मशीन का शटल आप सेकंडों में कैसे सेट कर सकते हैं। बहुत लोग होते हैं सिलाई मशीन जब धागा फंस जाता है तो खोल देते हैं या नहीं सेटिंग रहता है तो खोल देते हैं, तो अच्छे तरीके से सेट नहीं कर पाते हैं। तो इस वीडियो में आप पूरा वीडियो देखिएगा तभी आप समझ पाइएगा कि ये सिलाई मशीन का शटल आप सेट कैसे कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले मैं आपसे करूंगा छोटा सा रिक्वेस्ट कि अगर अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। अगर हमारा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लग रहा है मेरे भाई तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। तो और एक चीज ध्यान रखिए मेरे भाई, अगर आप का सिलाई मशीन धागा काट रहा है या सुई तोड़ रहा है या टाका छोड़ रहा है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे मैं वीडियो दे, दे वीडियो का लिंक दे देता हूं, वहां से जा करके उस वीडियो को क्लिक करके जरूर देख लीजिएगा। अगर आपका सिलाई मशीन धागा छोड़ रहा है या सिलाई मशीन का सुई तोड़ रहा है या धागा तोड़ रहा है या मतलब टाका ले रहा है तो वो वीडियो देख करके आप अच्छी तरीके से समझ जाएंगे, आप सिलाई मशीन अपना सेट कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करता हूं, आपको ये समझा देता हूं जो सिलाई मशीन का शटल है कैसे सेट करना है। तो चलिए देखते हैं वीडियो।
देखिए यहाँ पे सिलाई मशीन को मैं पलट के रख चुका हूँ और इसके बाद जो इसमें सिकंड वाला पुराना वाला शटल लगा हुआ है, इस शटल को हम निकाल रहे हैं। और निकालने के बाद में मैं आपको शटल भी दिखा देता हूँ कि इस शटल में प्रॉब्लम क्या है और इसके बाद में मैं आपको नया शटल सेट करके दिखाऊंगा। तो चलिए मैं देख लीजिए, मैं आपको इस बोल्ट को निकाल देता हूं और निकालने के बाद में इस शटल में तीन पेच लगता है, अभी मैं आपको दिखा रहा हूं। यहाँ पे तीन बोल्ट लगता है छोटा छोटा, तो इस तीनों बोल्ट को आपको खोल के निकाल लेना है शटल को, पुराने वाले को। फिर इसके बाद क्या करना है ये सब मैं दिखा रहा हूँ। तो देख लीजिए, पहले एक चीज़ और ध्यान रखिएगा मेरे भाई, छोटा सा पेचकस से आप खोलेंगे तो नहीं खुलेगा कभी भी। इस शटल को देखिए बड़ी वाले पेचकस से खोलना है क्योंकि बहुत फुल टाइट होता है। और ये देख लीजिए इसमें डग कितना आ चुका है, देख लीजिए जो ये शटल सामने रखा हुआ है इसमें डग बहुत ही आ चुका है। तो देख लीजिए अब नया वाला शटल हम निकालते हैं, जो देख लीजिए हमारे हाथ में रखा हुआ है। देख लीजिए ये नया शटल है, इसमें थोड़ा सा भी डग नहीं रहता है और एकदम फ्री चलता है। तो चलिए अब इसको हम सेट करते हैं। पहले क्या करते हैं, थोड़ा थोड़ा तीनों बोल्ट को ढीला कर लेते हैं हल्का सा, और इसके बाद में हम राड में सेट करते हैं। तो देख लीजिए राड में सेट कर दिया हूं और फिर इसके बाद सभी बोल्ट को हल्का हल्का हमें टाइट कर लेना है। तो छोटा सा पेचकस ले करके और सभी बोल्ट को धीरे धीरे टाइट कर लेना है। बस इतना ही फ्री रखना है, थोड़ा थोड़ा ढीला रखना है कि ये, ये ना सके। और इसके बाद आप इस तरफ देख लीजिए, ये जो सुई है, सुई सबसे नीचे आपको लेके जाना है। देख लीजिए अभी आपके सामने में दिखाई दे रहा है, सबसे नीचे सुई लेकर के जाइए और उसके बाद जो शटल का नोक है सुई पे सटा करके आप कर दीजिए। तो देख सकते हैं। और इधर से क्या करना है आपको, छोटा सा पेचकस लेकर के एक बोल्ट को, किसी भी बोल्ट को, एक बोल्ट को थोड़ा सा टाइट कर दीजिए। बस इसके बाद में क्या करना है, धीरे धीरे तीनों बोल्ट को आप हल्का सा टाइट करिए। फिर इसके बाद में बड़े वाले पेचकस लेकर के फिर इसके बाद फुल टाइट करना है आपको। पहले थोड़ा थोड़ा टाइट करना है, इसके बाद बड़ा पेचकस लेकर के आप फुल टाइट कर दीजिए अच्छी तरीके से कि ये घूम ना सके, जितना ही ताकत रहे वो अच्छी तरीके से टाइट करके रखना है। नहीं तो शटल ऐसा चीज़ है कि थोड़ा सा ही धागा फंसने से शटल घूम जाता है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और हाँ देख लीजिए मैं अभी शटल सेट करके फिट कर दिया हूँ। इसके बाद में आपको तेल डालना बहुत ज़रूरी है। तेल नहीं डालते हैं तो सही से नहीं चलेगा। और ये चीज़ है, ये हमेशा आपको डेली यहाँ पे जब भी आप सिलाई करेंगे तब भी यहाँ पे तेल डालना बहुत ज़रूरी है, नहीं शटल बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। तो चलिए अब देखते हैं इसका जो लाक होता है, शटल का लाक, ये भी सेट कर देते हैं और इसके बाद मैं आपको चला के दिखाऊंगा। तो चलिए पहले मैं इसको सेट कर देता हूँ। और यहाँ पे देख लीजिए छोटा सा खांचा होता है, देख लीजिए यहाँ पे जो पेचकस से दिखा रहा हूँ, शटल का, शटल में खांचा होता है। जब ये चीज़ आप कसेंगे लाक, वो लाक शटल का, तो यहाँ पे जाकर के वो सेट हो जाएगा। तो उसको सेट करना बहुत जरूरी है, उसे सेट कर लीजिए और बड़े वाले पेचकस से अच्छी तरीके से इसे भी टाइट कर दीजिएगा, थोड़ा सा भी ढीला ना रहे, नहीं तो छटक जाएगा और निकल जाएगा, हमेशा आपका सुई तोड़ देगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो देख लीजिए इस तरीके से आपको टाइट कर देना है और टाइट करने के बाद में फिर आपको चला करके चेक कर लेना कि सही सेट हुआ है या नहीं हुआ है। और देख लीजिए ये जो लाक है ये थोड़ा सा मतलब गैप रहना चाहिए कि जो बीच से धागा निकल जाए, टूटे ना। और देख सकते हैं इस समय सेट हो चुका है एकदम सही से, कोई दिक्कत नहीं है। तो देख लीजिए अब ये मैं आपको बता रहा हूँ, थोड़ा सा सेटिंग जो है सही से नहीं हो पाया था, तो अब मैं सेट कर दिया हूँ और फिर चलने लगा है एकदम सही से। तो चलिए अब इसका हम प्लेट व्लेट सब जो होता है सभी को टाइट कर लेते हैं और फिर इसके बाद में आपको सिलाई करके दिखाते हैं। तो देख लीजिए प्लेट को लगा लेना है और इस तरीके से और इस तरीके से आपको टाइट कर लेना है प्लेट को। ये सब चीज़ें तो आप जानते ही हैं कि प्लेट को कैसे खोलना है, कैसे लगाना है, ये सब तो आपको मालूम होगा। आप तो सोच रहे होंगे कि ये तो फालतू में बरबरा रहा है, मगर ऐसा कुछ नहीं मेरे भाई। बहुत लोग ऐसे भी हैं कि जिसको कुछ भी नहीं पता है, ऐसा मत सोचिएगा। तो चलिए अगर वीडियो हमारा आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप तो जानते हैं, अगर आपका सिलाई मशीन धागा तोड़ रहा है, सुई तोड़ रहा है या मतलब आपका टाका छोड़ रहा है सिलाई मशीन, तो डिस्क्रिप्शन के नीचे वीडियो है, वहाँ पे जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा। हमारे नए वाले चैनल पर वो वीडियो है और उस चैनल को हमारे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो ज़रूर जाइएगा हमारे नए वाले चैनल पर। तो देख सकते हैं इसको अब सब सेट कर लेते हैं और सेट करने के बाद मैं आपको सिल के दिखा देता हूँ, फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो देख सकते हैं मैं भी धागा लगा रहा हूँ, बस ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं बनाया हूँ।
देख लीजिए, मैं धागा लगाने के बाद में मैं आपको सिल के दिखा देता हूँ कि आपको ये यकीन हो जाए कि हाँ ये शटल जो है सेट हो चुका है। तो देख सकते हैं, देख लीजिए धागा नीचे से तुरंत आ चुका है। और इसके बाद में छोटा सा हम कपड़ा ले लेते हैं और इसके बाद इस पर हम सिल के दिखाते हैं। तो देख लीजिए ये छोटा सा कपड़ा है और इस पे हम सिल के दिखाते हैं। तो देख लीजिए कैसा सिलाई चल रहा है। देख लीजिए, ये देख लीजिए, देख लीजिए कितना सुंदर सिलाई है और एक भी टाका नहीं छूटा हुआ है। देख लीजिए पूरा टाका चल रहा है, आपको दिखाई दे रहा है। तो ये वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरे भाई अगर आपको किसी भी प्रकार वीडियो चाहिए तो कमेंट करके बताइएगा, मैं उस प्रकार वीडियो बनाने के लिए फुल कोशिश करूंगा मेरे भाई। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।